नमस्कार दोस्तों, हम सीख रहे हैं 2d animation और 2d animation में हम देख रहे थे Adobe Animate CC के बारे में। तो चलिए दोस्तों आगे बढ़ते हैं और आज के इस वीडियो में आपको बताऊंगा BrushTool के बारे में। तो दोस्तों हमारे पास यहाँ पे देखिए तीन टाइप के BrushTool होते हैं। एक को बोलते हैं FluidBrushTool, एक को बोलते हैं ClassicBrushTool और तीसरे को बोलते हैं PaintBrushTool. इस तीनों Tool बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। आज की इस वीडियो में हम मैं आपको बताने वाला हूँ इस तीनों जो टूल्स हैं उसका यूज कैसे करते हैं। तो दोस्तों जो हमारे पास जो पहला Tool है यहाँ पे FluidBrushTool, इस टूल्स में कुछ इशू आ रहे हैं। जैसे कि आप अगर कोई सॉफ्टवेयर चला रहे हैं तो वहाँ पे देखेंगे कि हाईलाइट नहीं रहता है। इसका रीज़न होता है कि आपके पास विंडो जो होता है, अगर आपके पास परचेज वर्जन है तो कोई भी इशू नहीं होगा। अगर आप पायरेटेड विंडो यूज कर रहे हैं तो इसमें कहीं पे आपको इशू आ सकता है, क्योंकि कई बार मेरे जो दोस्त हैं उसमें देखा हूँ कि ये हाईलाइट नहीं होता है। तो हो सकता है आपके सॉफ्टवेयर में अपडेशन मांग रहा हो या विंडो में अपडेट का कुछ इशू आ रहा हो जिसके कारण ये जो है हाईलाइट नहीं हो रहा है। लेकिन हमारे पास जो है विंडो परचेज वर्जन है, इसलिए ये यहाँ पे देख सकते हैं कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन मे भी हो सकता है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ होगा ही, मे भी हो सकता है। तो चलिए देखते हैं इसके लिए हम कैसे यूज करते हैं इस तीनों Tool का। दोस्तों सबसे पहला FluidBrushTool है, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट Tool होता है। कोई भी जो क्रिएट करते हैं किसी बैकग्राउंड को या ट्री को, किसी भी चीज़ को अगर क्रिएट करना है, ये FluidBrushTool बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है। इसका रीज़न क्या होता है कि अगर यहाँ पे हमने जब क्लिक किए तो आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारा ऑप्शन इसमें आ गया है और यहाँ पे देखिए इसके नीचे भी ऑप्शन आ रहा है। लेकिन आप अगर यहाँ पे देखते हैं ClassicBrushTool में तो यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे कोई भी यहाँ पे ऑप्शन नहीं आ रहा है, डायरेक्टली साइज का आ रहा है, स्मूथिंग का आ रहा है। लेकिन FluidBrushTool के अंदर आप देख सकते हैं size, stabiliser, curve, roughness, angle, taper, हर तरह का यहाँ पे ऑप्शन आ जाता है कि किस टाइप से आपको लाइन चाहिए या जो ब्रश करेंगे वहाँ पे किस टाइप का चाहिए। अगर मान लीजिए अभी मैं इसको चलाता हूँ, देखिए कुछ इस टाइप से बन रहा है, देखिए कितना स्मूथ सा क्रिएट हो रहा है, आप देख सकते हैं। तो अगर इस चीज़ को आपको चेंज करना था, अभी देखिए हम इसको अगर साइज को कम कर देते हैं तो अब देखते हैं, देखिए ये क्या हो रहा है कि दूर तक जा रहा है और इसका साइज चेंज हो रहा है। अगर मान लीजिए इसको हम कम कर देते हैं, फिर देखते हैं, देखिए अब क्या हुआ कि ये दूर जो है नज़दीक नज़दीक जा रहा है। अभी मैं इसको हटा देता हूँ और फिर से देखता हूँ, मान लीजिए इसको हम बढ़ा देते हैं, अभी देखिए।
अब जो यहाँ पे हमने रफनेस को कम कर दिया था, तो आप देख सकते हैं जो इसकी लाइन का जो होता है ना, ये लाइन का जो है स्मूथनेस बनता है। तो इस टाइप से यहाँ पे जो है बहुत ऑप्शन है, आप अपने तरीके से इसको एडजस्ट कर सकते हैं, आपको किस टाइप का ऑप्शन चाहिए। दोस्तों इसमें एक और चीज़ बहुत ही इम्पोर्टेंट होता है, वो होता है कि मान लीजिए हम क्या करते हैं, फ्लूइड BrushTool को सेलेक्ट करते हैं और एक मान लीजिए ये लाइन ड्रॉ किए, एक लाइन ये ड्रॉ किए, एक लाइन ये ड्रॉ किए। अभी क्या हुआ, तीनों देखिए एक ही सेम लेयर पे चल रहा है, लेकिन क्या हुआ अभी देखिए यहाँ से ये अलग हो जाता है, ये अलग हो जाता है, ये अलग हो जाता है। इसका कारण ये होता है, अगर मान लीजिए अलग नहीं हो रहा तो अगर इस पर क्लिक करते तो आप इस पर अगर हटा देते हैं, अभी आप दिखाता हूँ मैं आपको, मान लीजिए इस पर हमने एक ही लेयर पे बनाए हैं, अभी देखिए तीनों ज्वाइंट हो गया। लेकिन आप चाहते हैं कि जितने भी हम लेयर बनाएं वो अलग-अलग हो, लेकिन लेयर एक ही होगा, लेकिन यहाँ पे जो है हम हर किसी को अलग-अलग कलर चेंज कर सकते हैं या अलग क्रिएट कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, इस पर क्लिक करते हैं और ये जो ऑप्शन है पहला ऑप्शन ऑब्जेक्ट ड्राइंग मोड है, यहाँ पे इसको एक क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद जितने भी आप ड्राइंग करेंगे हर कोई एक अलग-अलग सेलेक्ट कर सकते हैं, उसकी कलर चेंज कर सकते हैं। मान लीजिए अब देखिए, ये देखिए ये अलग सेलेक्ट हो रहा है, ये देखिए ये अलग सेलेक्ट हो रहा है। अगर इसको कलर चेंज करना चाहते हैं तो आप इस पे जाके इसका कलर कुछ और कर सकते हैं, इसका कलर कुछ और कर सकते हैं, इसका कलर कुछ और कर सकते हैं, जबकि सभी का सभी आप देख सकते हैं यहाँ पे एक ही लेयर पे दिया हुआ है। तो इस टाइप से फ्लूइड BrushTool का यूज आप कर सकते हैं बिल्कुल आसानी से। तो दोस्तों मैंने पीछे के वीडियो में ऑलरेडी ClassicBrushTool के बारे में बता चुका हूं, लेकिन फिर भी मैं यहाँ पे आपको बता देता हूँ। ClassicBrushTool में जो है एक सिंपल सा ड्राइंग बनता है, आप यहाँ से देख सकते हैं, इसकी साइज बढ़ा सकते हैं आप यहाँ से। इसका जो है आप देखिए इस टाइप से इसकी जो है साइज को आप ले सकते हैं। देखिए कुछ इस टाइप से आप अपने तरीके से, ये देखिए स्क्वायर है, हर तरह का यहाँ पे शेप दिया हुआ है, उसको आप यहाँ पे यूज कर सकते हैं। और यहाँ पे जो है यहाँ पे ऑप्शन इसका दिया हुआ है कि पॉइंट पे जाना है, फील पे जाना है, जो हमने पीछे बताए थे आपको जो EraserTool में सेम वहाँ पे यही चीज़ यहाँ पे दिया हुआ है। तो ये था ClassicBrushTool. उसके बाद दोस्तों देखते हैं तीसरा BrushTool है PaintBrushTool. इसका यूज देखते हैं कैसे। एक्चुअली क्या होता है, PaintBrushTool का काम होता है किसी भी चीज़ को पेंट करना, लेकिन इसमें एक और बहुत ही अच्छा ऑप्शन आता है कि इसके थ्रू आप क्या कर सकते हैं, ब्रश बना सकते हैं। देखिए अभी इस टाइप से बन रहा है, देखिए इस टाइप से बन रहा है।
आप देख सकते हैं इसका जो है कुछ अलग ही ऑप्शन बन गया है। आप देख सकते हैं, अगर मान लीजिए कंट्रोल जेड करता हूँ, अगर इस पे लेते हैं, मान लीजिए मैं एक लाइन ड्रॉ किया हूँ, एक स्टेप्स किया हूँ, आप देख सकते हैं ऑटोमेटिक जो है एक Design में कन्वर्ट हो गया। तो पेंट BrushTool जो होते हैं ये इस टाइप से क्रिएट करते हैं। मान लीजिए हम इस पे इस टाइप से क्रिएट करते हैं, देखिए एक अलग ही फ्लावर टाइप से क्रिएट हो रहा है। अगर मान लीजिए इस पे इस टाइप से करते हैं, देखिए कुछ अलग डिफरेंट बन गया। तो इस टाइप से नहीं, इसमें फ्लावर आप बहुत अच्छे अच्छे क्रिएट कर सकते हैं। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, इस पर क्लिक करते हैं। अब यहाँ से मोड को इसको चेंज कर देते हैं कुछ इस टाइप से। अगर अभी देखते हैं इस टाइप से आ रहा है, ये देखिए कुछ इस टाइप से आराम से जो है इसका क्रिएट हो गया कुछ अलग बैकग्राउंड क्रिएट करने के लिए। और जो fluid BrushTool है इसमें एक और चीज़ अच्छा ऑप्शन है कि इस Tool की मदद से आप अपना जो है क्रिएट कर सकते हैं, जो लाइन ड्राइंग होता है ये चीज़ को आप BrushTool को कन्वर्ट कर सकते हैं। मान लीजिए हमको BrushTool क्रिएट करना है, इस टाइप से किए, इस टाइप हमें चाहिए ये ब्रश बन जाए। अगर मान लीजिए आपके पास नए ब्रश बनाना है, हम कोई भी क्रिएटिव को चाहते हैं ब्रश बनाने के लिए, तो कैसे बनाएंगे? मान लीजिए यहाँ पे हम क्या करते हैं, कुछ इस टाइप से क्रिएट कर लेते हैं। अब ये चाहते हैं हमें ब्रश बन जाए इसी टाइप के, तो आप इसको सेलेक्ट करें, राइट बटन क्लिक करते हैं, क्रिएट पेंट ब्रश, इस पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद देखिए हमारे पास ये ऑप्शन आ जाता है। देखिए ये एक ब्रश बन जाएगा जो आप यूज कर सकते हैं। स्केल प्रॉपर्टी देखिए प्रॉपर आ गया। किस टाइप से आप बनाना चाहते हैं इसको जो है पूरा देखिए सेटअप यहाँ पे दिया हुआ है। यहाँ पे पैटर्न बनाना चाहते हैं, देखिए कुछ इस टाइप से पैटर्न बन जाएगा। या यहाँ से अगर ब्रश बनाना चाहते हैं आर्ट ब्रश, तो इस टाइप से बन जाएगा। अगर मान लीजिए पैटर्न हमको बनाना है, इस पर क्लिक करते हैं, ओके करते हैं। अगर अब मैं आपको दिखाता हूँ, हम ब्रश को सेलेक्ट करते हैं, देखिए पेंट BrushTool को लेते हैं। आप देख सकते हैं जो ही हमने पेंट ब्रश को यहाँ पे सेलेक्ट किया, यहाँ पे हमारा ब्रश आ गया। आप देख सकते हैं, देखिए ये जो है हमारा ब्रश था, ये ब्रश क्रिएट हो गया। तो आप कोई भी फ्लावर बना के उसको आप अपने तरीके से ब्रश में कन्वर्ट कर सकते हैं। वो होता है यहाँ पे FluidBrushTool में नहीं मिलेगा, ClassicBrushTool में नहीं मिलेगा, वो सिर्फ पेंट BrushTool से ही आप क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों इस टाइप से आप इस तीनों ब्रश का यूज कर सकते हैं। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही, मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए थैंक यू.